लास्ट वीडियो में हमने डिफरेंट टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़े, जिसमें हमने open and close type circulatory system पढ़े। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे HEART OF VERTEBRATE और उसमें हम पढ़ेंगे पाइसेस यानी कि मछलियों के हार्ट के बारे में। अब सबसे पहले बात यह है कि वर्टिब्रेट्स होते कौन हैं। थोड़ा सा अपने प्रीवियस क्लासेस पे जाएं तो वहाँ पे हमने डाइवर्सिटी नाइन्थ क्लास में ये पढ़ा है कि जो वर्टिब्रेट्स हैं उनमें आते हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जैसे Pisces, amphibians, reptiles, Aves and mammals. तो पूरी की पूरी जो कैटेगरी है वो वर्टिब्रेट्स की कैटेगरी है जिसमें वर्टिब्रल कॉलम होता है। अब यहाँ पे हम सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ रहे हैं और सर्कुलेटरी सिस्टम में सबसे पहले जो वर्टिब्रेट पढ़े जाते हैं वो पढ़े जाते हैं पाइसेस या फिशेस। अब फिश का हार्ट कैसा होता है, क्योंकि जो टॉपिक है वो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है। जिस सर्कुलेटरी सिस्टम में हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे ब्लड, ब्लड वेसल्स और हार्ट के बारे में। ब्लड के बारे में हम ऑलमोस्ट सारा पढ़ चुके हैं। इसके बाद हमने स्टार्ट किया है कि HEART OF VERTEBRATE कैसा होगा, जो कि एक जर्नलाइज टॉपिक है। इसके बाद ब्लड वेसल्स पढ़ी जाएंगी और फिर जो मेन टॉपिक है ह्यूमन हार्ट, वो वाला टॉपिक आ जाएगा। तो यहाँ पे हम स्टार्ट कर रहे हैं पाइसियन हार्ट यानी कि मछलियों का हार्ट कैसा होता है। तो ये चीज़ हम प्रीवियस क्लासेस से पढ़ते आए हैं कि जो मछलियों का हार्ट है यानी कि पाइसियन हार्ट है वो दो चैम्बर्ड है, यानी कि दो कमरों वाला हार्ट है। दो कमरों के नाम भी बहुत ही कॉमनली हमें पता है कि auricle एंड ventricle है। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट इसका पढ़ते हैं। सबसे पहले जो मछलियों का हार्ट है उसको हम बोलते हैं venousheart. मछलियों के हार्ट को हम बोलते हैं venousheart या इसको ब्रैंकियल हार्ट भी बोला जाता है। venousheart या फिर ब्रैंकियल हार्ट। पाइसेस में singlecirculation होता है, इसलिए इनके हार्ट को singlecirculation-heart भी बोलते हैं। एंड यहाँ पे जो रेस्पिरेशन है उसके लिए क्या प्रेजेंट होते हैं, गिल्स प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ पे रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्यों आ गया बीच में ही, तो ध्यान रखना कि जब हम बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट ब्लड पंप करता है, बॉडी को देता है, बॉडी उसमें से ऑक्सीजन यूज कर लेती है और ऑक्सीजन यूज करके फिर से हार्ट को देती है और हार्ट उसको लंग्स को या गिल्स को देता है ऑक्सीजनेशन के लिए, क्योंकि जो ब्लड में से ऑक्सीजन यूज हुआ है उसको फिर से भरपाई करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स भी आएंगे, जब हम सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ेंगे वहाँ पे रेस्पिरेटरी ऑर्गन आएंगे ही आएंगे। तो यहाँ पे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स क्या हैं, गिल्स हैं, और यहाँ पे gillcirculation भी होता है, इसकी डिटेलिंग भी अभी हम करेंगे। 2 चैम्बर्ड हार्ट, अब जो दो कमरे हैं, इस दो कमरे में एक है auricle और एक है ventricle. तो 2 चैम्बर्ड हार्ट है, तो 2 चैम्बर्ड हार्ट में एक चैम्बर है auricle और दूसरा चैम्बर है ventricle. तो ये इसका एक जर्नल सा ओवरव्यू हो गया कि मछलियों का 2 चैम्बर्ड हार्ट होता है, मछलियों के हार्ट को venousheart बोलते हैं। अब यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं कि why we call the Piscean heart as a venous heart. Venous heart इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ से केवल पास होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि मछलियों के हार्ट से केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पास होता है। जैसे जैसे इवोल्यूशन होता जाएगा तो हार्ट में दोनों प्रकार के ब्लड आएंगे, ऑक्सीजनेटेड भी आएगा, डीऑक्सीजनेटेड भी आएगा, बट मछलियों के हार्ट में केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही आता है, इसीलिए इसको बोला जाता है venousheart. और इसी कारण एक और नाम दिया है इसको ब्रैंकियल हार्ट। singlecirculation होता है हार्ट में, केवल अगर हम बोले तो दो चैम्बर हैं और उस दो चैम्बर में अगर एक पूरा सर्किट से ब्लड फ्लो होता है और किसी ऑर्गन के पास अगर ब्लड जाना है तो वो उसमें एक ही सर्किट होगा, सिंगल सर्किट होगा, डबल सर्किट यहाँ पे नहीं होगा। इसीलिए यहाँ पे क्या होता है, singlecirculation होता है। रेस्पिरेटरी ऑर्गन गिल है। अब ये सारी चीज़ें हम किस तरीके से समराइज करेंगे, सबसे पहले एक डायग्राम समझेंगे। तो डायग्राम से हमें ये समझ में आएगा कि जो सारी टर्म्स हैं ये आपस में कैसे इंटर रिलेटेड हैं। तो सबसे पहले अगर हम चैम्बर्स की बात करते हैं तो auricle और ventricle ये तो हो गए दो मेन चैम्बर्स। अगर हम मछलियों के हार्ट के बारे में बात करेंगे तो वो दो चैम्बर्स हैं, बट उसी के साथ साथ यहाँ पे एक्सेसरी चैम्बर्स भी हैं, यानी कि ऐसे चैम्बर्स जो हेल्पिंग चैम्बर्स के हिसाब से डेवलप होते हैं। तो उन चैम्बर्स के यहाँ पे नाम है, एक है sinusvenosus and the second one is the conusarteriosus.
दो चैम्बर और हैं, ये एडिशनल एसेसरी हेल्पिंग चैम्बर्स हैं। मेन चैम्बर्स कौन से हैं? auricle और ventricle. अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि कौन सा हेल्पिंग चैम्बर किसके साथ जुड़ा है। तो जब हम यहाँ पे बात करेंगे एट्रियम की या auricle की, जब हम यहाँ एट्रियम या auricle की बात करेंगे तो एट्रियम या auricle के साथ जुड़ा हुआ है sinusvenosus. Sinusvenosus किसके साथ अटैच्ड है? auricle के साथ। एंड auricle किसमें ओपन होता है? ventricle में। ventricle किसके साथ जुड़ा हुआ है? conusarteriosus के साथ। जैसे इसको अगर हम डायग्रामेटिकली बनाएं तो जैसे Piscean heart 2 chambered heart है, टू चैम्बर्स के साथ एक्सेसरी चैम्बर्स भी अटैच्ड हैं। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पे चैम्बर्स उल्टे आएंगे। जब हम ह्यूमन हार्ट पढ़ते हैं तो इवोल्यूशन हो चुका था ह्यूमन हार्ट में, तो ह्यूमन हार्ट में इवोल्यूशन हो चुका था तो auricle ऊपर था, ventricle नीचे था। बट यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ये आएगा एट्रियम या auricle, ये आएगा एट्रियम या auricle, और इसके साथ जो चैम्बर जुड़ा हुआ है that is sinusvenosus. This chamber is known as sinusvenosus. अब sinusvenosus open into atrium और auricle and atrium open into ventricle. Atrium किस में ओपन हो रहा है? ventricle में ओपन हो रहा है। और ventricle किस में ओपन हो रहा है? Ventricle open into conusarteriosus. Conusarteriosus में ओपन हो रहा है। circulation कैसे होगा, थोड़ा सा ध्यान से समझें। अब हमने यहाँ बोला है कि मछलियों में एक ही बार एक ही तरीके का ब्लड पास हो रहा है, वो भी डीऑक्सीजनेटेड। मछलियों में एक बार एक ही तरीके का ब्लड, कैसा blood? Venous blood. Venous blood को हम क्या बोलते हैं? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पास हो रहा है। तो अगर सर्किट बनाएं तो हम यहाँ पे बना सकते हैं कि ये जो कोन sinusvenosus है, इसने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव किया। इसने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ से रिसीव किया? इसने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव किया मान लीजिए किसी ऑर्गन से या बॉडी पार्ट से।
अब बॉडी पार्ट के पास ब्लड आया कहाँ से? नेचुरली यहाँ पे अगर हम बात करते हैं CIRCULATION की, तो इस CIRCULATION में गिल्स की बहुत इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पे हम एज अ ऑर्गन गिल भी बना लेते हैं। ये मान लीजिए गिल्स हैं। अब CIRCULATION कैसे हो रहा है ध्यान से समझना। बॉडी ने ऑक्सीजन यूज किया, बॉडी ने ऑक्सीजन यूज किया, ऑर्गन्स ने ऑक्सीजन यूज किया। जब ऑक्सीजन यूज हो गया तो ब्लड क्या हुआ? डीऑक्सीजनेटेड। और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सबसे पहले आया sinusvenosus में। sinusvenosus से ये गया एट्रियम में, एट्रियम से ये गया ventricle में, और ventricle से ये गया conusarteriosus में। इस तरीके से फ्लो हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा कि जो हार्ट है वो पंपिंग ऑर्गन है। हार्ट को ब्लड देना चाहिए था किसको? बॉडी को। बट यहाँ पे बॉडी ने तो खुद ही हार्ट को दिया है, क्योंकि बॉडी ऑलरेडी ऑक्सीजन यूज कर चुकी है और ब्लड हो चुका है डीऑक्सीजनेटेड। अब बॉडी क्या करेगी, इसको वेन की सहायता से हार्ट तक पहुँचा देगी। वेन की सहायता से कहाँ पहुँचा देगी? हार्ट तक। ये पूरा हार्ट है। अब बॉडी ने वेन की सहायता से हार्ट तक पहुँचा दिया। अब हार्ट के पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब हार्ट क्या करेगा, ऑक्सीजनेशन के लिए इसको गिल्स को दे देगा। यहाँ पे गिल्स को दे दिया गया है ऑक्सीजनेशन के लिए, और गिल्स क्या करेंगे, गिल्स इसमें ऐड कर देंगे ऑक्सीजन। अब यहाँ पे जब गिल्स ऑक्सीजन ऐड कर देंगे तो ब्लड हो जाएगा ऑक्सीजनेटेड, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर गिल्स की सहायता में कहाँ पे जाएगा? aorta में। गिल्स की सहायता से किसके पास जाएगा? aorta में। aorta क्या है? सबसे बड़ी आर्टरी होती है जो ब्लड बॉडी को देती है। ये ध्यान रखने वाली यहाँ पे बात है कि aorta is the largest artery, और ये जो लार्जेस्ट आर्टरी है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड देती है बॉडी को। तो यहाँ पे दो टाइप के CIRCULATION बनते हैं, gillcirculation और हार्ट के थ्रू CIRCULATION। तो यहाँ पे दो टर्म्स आ जाती हैं। पहली टर्म जो है वो ये समझाती है, अगर गिल ने CIRCULATION किया है तो यहाँ से CIRCULATION होगा gillcirculation, यहाँ से जो सर्कुलेशन होगा वो gillcirculation. और जब बॉडी पार्ट्स के पास आ जाता है तो वो सर्कुलेशन होता है बॉडी सिस्टम का सर्कुलेशन, और उसको हम कहते हैं systemiccirculation. The circulation is known as systemiccirculation. तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि हार्ट में कैसा ब्लड आ रहा है, ब्लू कलर यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट किया है ये शो करने के लिए कि ये ब्लड है डीऑक्सीजनेटेड। हार्ट से ब्लड कितनी बार पास हो रहा है एक ऑर्गन के पास जाने के लिए? केवल एक बार। तो मल्टीपल क्वेश्चंस हैं यहाँ पे। हार्ट से कैसा ब्लड पास हो रहा है, which kind of blood passes through heart in Pisces? The kind of blood passes through heart in Pisces is venous blood or deoxygenated blood. That's why what kind of heart it is, किस प्रकार का हार्ट बन गया ये? venousheart या ब्रैंकियल हार्ट बन गया। अब जब हार्ट ने गिल्स को दिया और गिल्स ने बॉडी को पहुंचाया aorta की मदद से, तो बॉडी ऑर्गन्स के पास एक ही बार ब्लड आ रहा है, तो यानी कि एक ही सिंगल सर्किट में ब्लड फ्लो हो रहा है। हार्ट से एक ही बार आया, हार्ट ने एक ही बार दिया, तो सिंगल सर्किट में ही काम हो रहा है। तो यहाँ पे ये जो सर्कुलेशन होगा, इस सर्कुलेशन को हम कहेंगे singlecirculation. और ऐसे हार्ट को हम बोलते हैं singlecirculation heart, यानी कि मछलियों का हार्ट कैसा है? singlecirculation वाला हार्ट है। और जो दो टर्म्स हैं कि गिल्स जो है वो ऑक्सीजनेशन करते हैं, इसलिए gillcirculation भी यहाँ पे होता है। अब यहाँ पे जो NCERT है उसके हिसाब से एक पिक्चर आपको दी जाती है समझाने के लिए कि किस तरीके से पाइसियन हार्ट में सर्कुलेशन दिखाया जाता है। तो जब यहाँ पे NCERT का फिगर होगा तो वहाँ पे conusarteriosus and sinusvenosus नहीं दिखाए होते, एक डायरेक्ट सर्कुलेशन बना हुआ है। यहाँ पे नीचे वाला जो चैम्बर है that is atrium और auricle. This chamber is atrium, this one, this chamber, and this chamber is ventricle. Atrium नीचे है, ventricle ऊपर है, बट जैसे इवोल्यूशन होता है तो एट्रियम ऊपर आ जाता है, ventricle नीचे आ जाते हैं। ये कब होगा? जब एम्फीबियन हार्ट हम पढ़ेंगे तब। बट यहाँ पे एट्रियम नीचे है, ventricle ऊपर है। यहाँ पे आर्टरीज की मदद से गिल्स के पास गया। यहाँ पे भी दो कलर दिखाए हुए हैं, गिल कैपिलरीज यानी कि gillcirculation हो रहा है, गिल्स ने ऑक्सीजन ऐड कर दिया, ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया।
aorta की सहायता से ये पूरी बॉडी को दे दिया गया, बॉडी सिस्टम्स को दे दिया गया। तो यहाँ पे ये कैसा सिस्टम सर्कुलेशन होगा? systemiccirculation. और ब्लड जब यूज हो जाता है, यानी कि ऑक्सीजन ब्लड का यूज हो जाता है, तो ब्लड फिर से कैसा हो गया? डीऑक्सीजनेटेड। और वेन की सहायता से ये हार्ट को दे दिया जाता है। क्वेश्चन यहाँ पे ये ध्यान रखना कि वेन हार्ट की तरफ ब्लड लेके जा रही है और आर्टरी हार्ट से दूर लेके जा रही है। तो जब भी वेन आएगी तो हमेशा टूवर्ड्स हार्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जब भी वेन के बारे में हम बात करेंगे तो उसके लिए कुछ वर्ड्स हैं और वो वर्ड्स हैं टूवर्ड्स हार्ट ही काम करेगा, यानी कि हार्ट की तरफ ब्लड लेके जाएगा और आर्टरी या aorta away from heart, away from heart, यानी कि हार्ट से दूर भगाएगा ब्लड को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं और ये पूरा का पूरा जो सर्कुलेशन हमने पढ़ा that is circulation and this kind of circulation is singlecirculation. एक और चीज़ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि जब singlecirculation होता है तो यहाँ पे हार्ट पूरा दम लगा के गिल्स को ब्लड दे देता है, बट जो एफिशिएंसी है वो कम है, ब्लड प्रेशर कम है और मछलियों में मेटाबॉलिक रेट भी कम होती है। अब मेटाबॉलिक रेट क्या है? जब ब्लड ऑक्सीजन लेके जा रहा है, साथ-साथ में ब्लड फूड भी लेके जा रहा है और सारी चीज़ें दी जा रही हैं सेल के लिए, तो सेल क्या करती है? सेल उस फूड का ब्रेकडाउन करती है और जिस रेट पे उस फूड का ब्रेकडाउन होके एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो होती है B M R, that is basal metabolic rate. B M R, B M R is basal metabolic rate. तो मछलियों में मेटाबॉलिक रेट लो होती है। तो this is all about the heart of fishes और piscesheart.